दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि Taj Mahal के कितने रंग हैं? क्या आपको मालूम है कि Taj Mahal अपना रंग कब कब बदलता है? अगर नहीं मालूम है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम Taj Mahal के कुछ रहस्यमय वाली बातों की तरफ चलेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर दे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, जब Taj Mahal को बनाने के लिए नींव रखी जा रही थी तो उसे बार बार भूत और जीनी ध्वस्त कर दे रहे थे, तो इससे डर डर के दूर इधर उधर भाग जा रहे थे। तो इससे परेशान शाहजहां भारत के सबसे बड़े बड़े इमामों के पास गए। तो इमामों ने उनको सलाह दिया कि अरब के सबसे मशहूर पीर हजरत अहमद बुखारी को भारत लाया जाए। तो शाहजहां ने फैसला किया कि पीर को भारत लाया जाए। तो पीर अपने चार भाइयों और सौ सलाहकारों के साथ भारत आए और उसके बाद उन्होंने कलमा पढ़ा की तिलावत की। उसके बाद भूत और जीनी ने वह जगह छोड़ दिया। उसके बाद Taj Mahal को बनाने का काम स्टार्ट किया गया। दोस्तों, Taj Mahal तो इतना खूबसूरत और आलीशान है जिसको बनाने के लिए बहुत सारे मजदूर लगे थे, लेकिन Taj Mahal को बनाने के लिए किसी बड़े पीर ने नहीं बल्कि शाहजहां ने अपने हाथों से Taj Mahal की नींव रखी गई थी। उसके बाद Taj Mahal को बनवाया गया। Taj Mahal तो बहुत लोग घूमने के लिए जाते हैं, लेकिन किसी ने ये गौर नहीं किया कि Taj Mahal के चारों तरफ जो मजार बने हैं वो मजार किसकी है। दरअसल वो मजार हजरत के साथ आए चार भाइयों की है। इससे यह माना जाता है कि जब तक वो मजार Taj Mahal के चारों तरफ है, Taj Mahal बिल्कुल सेफ और सुरक्षित है। अगर Taj Mahal को अच्छे से देखा जाए तो यह मालूम होता है कि Taj Mahal के चारों तरफ जो गुंबद है वो बीच वाले गुंबद की तरफ झुके हुए हैं। इसको इसलिए इस तरह बनाया गया है कि Taj Mahal आसमानी बिजलियों से सुरक्षित रहे। लेकिन कुछ लोगों का मा-, मानना है कि Taj Mahal के चारों गुंबद उसके बीच वाले गुंबद को सलाम करते हैं। दोस्तों, ये बात सबसे अजीब है। कहा जाता है कि देश की सबसे ऊंची इमारत कुतुब मीनार है, लेकिन देखा जाए तो कुतुब मीनार से ऊंची Taj Mahal की मीनारें हैं। एक आंकड़े के अनुसार Taj Mahal की मीनार कुतुब मीनार से पाँच फीट लंबी है। दोस्तों, सरकारी आंकड़े के अनुसार दुनिया में कोई ऐसी इमारत नहीं है जहां Taj Mahal जितनी भीड़ होती हो, वो भी सिर्फ एक दिनों में। दुनिया में एकमात्र Taj Mahal ही ऐसा है जहां एक दिन में सबसे ज्यादा सैलानी घूमने के लिए आते हैं। सरकारी आंकड़ों के अनुसार दुनिया से तेरह हजार सैलानी हर दिन आगरा के लिए रवाना होते हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि Taj Mahal बनाने वाले कारीगरों का शाहजहां ने उनका हाथ कटवा दिया था, लेकिन Taj Mahal को बनवाने के बाद उन मजदूरों ने और भी बहुत सारे इमारतों का निर्माण किया था, जिसमें मुख्य रूप से उस्ताद अहमद लाहौरी का हाथ था, जिन्होंने लाल किला बनवाने में उनका सबसे बड़ा योगदान रहा है। क्या किसी को ये मालूम है कि शाहजहां ने एक सपना देखा था? उस सपने में शाहजहां ने ये देखा था कि उन्होंने एक काला Taj Mahal बनवाया है। वो चाहते थे कि ये Taj Mahal बनवाने के बाद वो एक अपने लिए काला Taj Mahal बनवाए, लेकिन जैसे ही शाहजहां ने Taj Mahal बनवाया उसके बाद उनके बेटे औरंगजेब ने उन्हें कैद कर दिया। इससे शाहजहां की ये सपना अधूरा ही रह गया। आपको मालूम है कि Taj Mahal अपना रंग कब कब बदलता है? Taj Mahal सुबह के समय दूधिया व्हाइट दिखाई देता है और भर के समय प्योर व्हाइट दिखाई देता है और, और वही रात के समय सुनहरा नीला दिखाई देता है। यह एक संगमरमर का पत्थर काफी चमत्कारी पत्थर है। तो दोस्तों, ये थी Taj Mahal के बारे में कुछ रहस्यमयी बातें। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप मिस कर सकते हैं, तो बेल आइकन जरूर दबाएं। और ये स्क्रीन पे दिख रहे हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल है, यहाँ जाके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हम वहाँ डेली अपडेट्स देते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, thank you.